एक तरफ जहां किसान और सरकार के बीच बातचीत की तयारी हो रही है तो वहीं दूसरी तरफ किसानों के आंदोलन में कुछ अराजक तत्व घुसकर मोबाइल टावर्स में तोड़ फोड़ कर रहे हैं। पंजाब के कई ऐसे जिले हैं जहां से जो तस्वीरें सामने आई हैं उन तस्वीरों को देखने के बाद सीएम कैप्टन अमरंदर सिंग ने ऐसी हरकत करने वालों को कड़ी चेताफ नहीं दी है। सीएम ने पुलस को आरोपियों के खिलाब सख्त आक्शन लेने को भी कहा सिरोजपूर मोगा मांसा तरंतर पंजाब के इन शहरों के बस नाम बदलते जाई हैं तस्वीर आपको एक जैसे ही दिखेगा हर जगा मोबाइल टावर्स को निशाना बनाया जा रहा है और ना सिर्फ निशाना बनाया जा रहा है बल्कि केंद्र सरकार और प्रधान मंत्री के खिलाफ नारे बाजी भी कर रहे हैं पहती चकर उतावा और ये सब हो रहा है किसानों के समर्थन में, किसान आंदोलन के नाम पर पिछले एक महीने से भी ज्यादा वक्त से जो किसान आंदोलन शांदे पूर्ण तरीके से चल रहा था अब उसमें अराजक तत्व घुसाएं हैं, आंदोलन के नाम पर तोड़ फोड़ हो रही है, इंफ्राश्ट्रक्चर को नुकसान पहुचा जा रहा है पंजाब के अलग-अलग इलाकों में मुबाइल टावर को नुकसान पहुचा जा रहा है मोगा से लेकर मानसा तक और तरन तरन से लेकर फिरोजपुर तक मुबाइल टावर्स को नुकसान पहुचाने की तस्वीरे सामने आ रही हैं लोग मुबाइल टावर के दफ्तरों में ताला लगा रहे हैं, कर्मचारियों को आफिस के अंदर घुसने नहीं दिया जा रहा, और जब कुछ पूछा जाता है, तो किसा अनांदोलन की बात करते हैं, और मोधी सरकार के खिलाफ नारे लगाते हैं। पंजाब के मोगा में कुछ लोगों ने मुबाइल टावर का कनेक्शन काट दिया, जनरेटर को बाहर रख दिया, बिजली सप्लाई पूरी तरह बंद कर दी, पुलिस ने मुबाइल टावर का कनेक्शन काटने के आरूप में चार लोगों को पकड़ा है, लेकिन इसके बाद लॉएन ओर्डर सिच्वेशन पैदा हो गई, पुलिस के खिलाफ लोगों ने नारिबाजी शुरू कर दिया, पता लगा कि जियो के इंजीनियर और पुलिस पार्टी साथ आई है और गाउं के पास गुर्दवारों में भी अनौसमेंट हुई है, परिवार के जो भी लोग कि ताना शाही नहीं चलने देंगे, मानसा में तो भारतिय किसान यूनियन के एक ग्रूप की अगवाई में मुबाइल टावर्स को निशाना बनाया जा रहा है, किसानों ने एलान किया, जब तक सरकार तीनों क्रिशी कानून को वापस नहीं लेती, तब तक संघर्ष करते रहेंगे, पंजाब के तरणतारन के भीखी विंड के एक गाउ में, किसान मजदूर संघर्ष कमिटी के लोग जीओ के मुबाइल टावर्स के उपर चड़के, बावर सप्लाई बंद कर दी, बिजली काटने वालों ने कहा, कि जीओ का नंबर है तो चेंज कर वालो, क्यूं टावर जो चलता है, इसका हमने कनेक्शन बंद कर दिया है, मुबाइल टावर्स में तोडफोड की घटनाओ को पंजाब के सेम कैप्टन अमरिंदर सिंग ने गम भीरता से लिया है, उन्होंने पंजाब पुलिस को ऐसे लोगों से सकती से निपटने को कहा है, अमरिंदर सि पनियों के 21,306 मुबाइल टावर्स लगे हैं, पता चला है कि पिछले कुछ दिनों में पंजाब में 1561 मुबाइल टावर्स को निशाना बनाया गया, इन में से 146 मुबाइल टावर्स पर सोमवार को ही धावा बोला गया, 32 टावर्स की सप्लाई काट दी गई, इसकी क्योंकि जब तक इंजिनियर्स एक जगा सप्लाई ठीक करते हैं, तो दूसरी जगा से हंगामे की खबर आ जाती है, जाहिर है, इस तरह की हरकतों से एक तरफ तो आम लोगों की परिशानी बढ़ रही है, वहीं दूसरी तरफ किसानों का अंदोलन भी बदनाम हो रहा है